Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Debt Fund के जो नए टैक्सेशन है उसके इम्पैक्ट की, क्योंकि इसकी वजह से जो Edelweiss, Mirae और Franklin Mutual Fund है, इन्होंने अपने ओवरसीज जो फंड्स हैं उसमें सब्सक्रिप्शन ओपन कर दी है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई क्या इसमें आपको Invest करना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई हम ये क्यों बोल रहे हैं कि जो Mutual Fund है उन्होंने दोबारा से जो ओवरसीज इन्वेस्टमेंट है उसकी सब्सक्रिप्शन ओपन कर दी है, उसका रीजन ये है कि शायद आपको याद होगा कि January 2022 में जो SEBI है उन्होंने असेट मैनेजमेंट कंपनीज को एडवाइस किया था कि भाई आप जो भी फॉरेन सिक्योरिटी या Mutual Fund में Invest करते हैं या उससे रिलेटेड जो भी आपके फंड्स हैं उसमें आप फ्रेश इन्वेस्टमेंट लेना बंद कर दें। और इसका रीजन ये था कि June 2021 में SEBI का एक circular आया था, उसके हिसाब से जो ओवरऑल, अ, ओवरसीज सिक्योरिटी और Mutual Fund में Invest करने की लिमिट थी वो $7 बिलियन थी और इंडिविजुअली एक एएमसी मैक्सिमम $1 बिलियन तक Invest कर सकती थी। हालाँकि January 2022 में जो 1 बिलियन की इंडिविजुअल, अ, लिमिट थी, अ, वो, अ, अभी भी बची हुई थी, लेकिन ओवरऑल जो $7 बिलियन की लिमिट है ये बहुत ही, अ, पास पहुँच चुकी थी वायलेट होने के। तो इस चक्कर में SEBI ने एडवाइस किया था कि भाई आप फ्रेश इन्वेस्टमेंट को बंद कर दें। और इन सब के अलावा $1 बिलियन की ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट, अ, की लिमिट थी जो कि अभी, अ, उसमें काफी ज्यादा स्कोप था फर्दर इन्वेस्टमेंट का। तो जब SEBI की एडवाइजरी आई उसके बाद बहुत सारी AMCs ने या तो फ्रेश इन्वेस्टमेंट लेना बंद कर दिया या तो कुछ ने इवन जो एग्जिस्टिंग सिप्स वगैरह चल रही थे उसको भी बंद कर दिया था। हालाँकि June 2022 में जब मार्केट थोड़ी बहुत गिरी थी पिछले कुछ महीनों में पिछले साल, तो उस टाइम पे SEBI ने बोला था कि भाई जिस अमाउंट से आपकी जो ओवरऑल इन्वेस्टमेंट वैल्यू गिरी है, मान लीजिए कि January में आ, किसी एएमसी की जो ओवरसीज सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट थी वो $1 बिलियन थी और उसके बाद June 2022 तक वो गिर करके 600 मिलियन रह गई थी क्योंकि मार्केट में बहुत बड़ी करेक्शन आई थी। तो उन्होंने बोला था कि जो भी ये गैप क्रिएट हुआ है उतने तक की आप फ्रेश जो इन्वेस्टमेंट है वो दोबारा से ओवरसीज सिक्योरिटी में कर सकते हैं। आ, तो लेकिन इसके बाद भी बहुत सारी AMCs थी जिन्होंने ये इन्वेस्टमेंट शुरू नहीं करी थी। लेकिन अब क्योंकि नए डेट टैक्सेशन रूल आए हैं जिसके हिसाब से 1 अप्रैल 2023 से जो टैक्सेशन रूल्स हैं वो चेंज हो जाएँगे, तो ये जो AMCs हैं इनको लग रहा है कि अगर 31 मार्च तक ये इन्वेस्टमेंट करवा देते हैं इन्वेस्टर से तो वो जो पुराने रूल हैं वो अप्लाई होंगे और लोगों को टैक्स बेनिफिट मिल पाएगा। तो इस वजह से जो Franklin, Mirae और Edelweiss जो Mutual Fund है उन्होंने अपनी जो ओवरसीज सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट है उसको दोबारा से ओपन कर दिया है। तो इन टॉपिक्स पे मैंने पहले ये वीडियो बनाया था फरवरी 2022 में जब इनिशियली इस इन्वेस्टमेंट को रोका गया था, और June 2022 में जब इसको दोबारा से कंडीशनल बेसिस पे शुरू करने की बात की गई थी तो ये वीडियो बनाया था। तो आप ये दोनों वीडियो देख सकते हैं, इससे आपको टॉपिक समझने में हेल्प होगी।
और अब अगर बात की जाए कि भाई ये नए रूल क्या हैं जिसकी वजह से जो ये AMCs हैं ओवरसीज सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट को ओपन कर रहे हैं, तो आपको ध्यान होगा पिछले फ्राइडे को जो फाइनेंस बिल 2023 की अमेंडमेंट थी उसको पार्लियामेंट में अब पास करा दिया गया है, यानी कि अब वो लॉ बन चुका है। इसमें जो बहुत सारी अमेंडमेंट की गई थी उसमें से एक अमेंडमेंट ये थी कि जो डेट Mutual Fund है उससे जो भी आपको 1 अप्रैल 2023 या इसके बाद गेन होगा उसको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन माना जाएगा, यानी कि आप जितने मर्जी पीरियड के लिए रखें, पहले अगर आप 36 महीने से ज्यादा रखते थे यानी कि 3 साल से ज्यादा रखते थे तो उसको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन माना जाता था और आपको इंडेक्सेशन के बेनिफिट और लोअर टैक्स के बेनिफिट मिलते थे। लेकिन अब इसको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन माना जाएगा और आपको अपने स्लैब्स के हिसाब से ही टैक्स देना पड़ेगा 1 अप्रैल 2023 के बाद से। और अगर आप इस टॉपिक को और भी डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप ये मेरा वीडियो देख सकते हैं जो मैंने अभी कुछ दिन पहले ही अपलोड किया है। तो जो नए रूल है उसके हिसाब से 1 अप्रैल 2023 के बाद आपका जो भी debt mutual fund, debt mutual fund क्या होते हैं, यानी कि जो भी इक्विटी नहीं है, चाहे वो Debt Funds हो, इंटरनेशनल फंड्स हो या गोल्ड एक्सचेंज ट्रेडेड फंड हो, इन सभी को डेट माना जाएगा। तो 1 अप्रैल 2023 के बाद जो भी आप इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे उस पे आपको अपने स्लैब रेट के हिसाब से टैक्स देना पड़ेगा, चाहे आप 30% में आए, 20% में आए, 10% में आए, उस हिसाब से आपको टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप 31 मार्च 2023 तक कोई इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं, यानी कि पास्ट में की गई इन्वेस्टमेंट और 31 मार्च 2023 तक जो भी इन्वेस्टमेंट की जाएंगी वो पुराने टैक्स रूल के हिसाब से चलेंगी, यानी कि उसमें आपको इंडेक्सेशन का भी बेनिफिट मिलेगा और ओवरऑल अगर आप 36 महीने से ज्यादा एसेट को होल्ड करेंगे तो आपके ऊपर जो 20% का कैपिटल गेन है इंडेक्सेशन बेनिफिट के बाद वो लगाया जाएगा, जो कि ओवरऑल आपकी टैक्स लायबिलिटी को कम कर देगा। और अब अगर बात की जाए कि भाई कौन-कौन सी स्कीम्स ओपन की गई हैं और क्या हमें इसमें Invest करना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर हम Edelweiss की बात करें तो इन्होंने अपने सभी जो सातों इंटरनेशनल फंड्स हैं वो मंडे यानी कि 27 मार्च से सब्सक्रिप्शन के लिए ओपन कर दिए हैं और इनमें चाहे आप दूसरे फंड से स्विच इन करना चाहें या नई लमसम पेमेंट करना चाहें, दोनों ही अब इन सात फंड्स में कर सकते हैं। तो सात फंड कौन से हैं? इसमें आपको आसियान इक्विटी ऑफशोर फंड मिलेगा, greater China equity offshore fund, US technology equity fund of fund, emerging market opportunity equity offshore, Europe dynamic equity offshore, US value equity offshore और एमएससीआई का India domestic and world health care जो 45 इंडेक्स है, ये सभी अब सब्सक्रिप्शन के लिए ओपन है। Mirae एसेट फंड की बात की जाए तो ये सिर्फ लमसम और स्विच इन ट्रांजैक्शन अभी 27 मार्च से इन्होंने ओपन किए हैं। इनके जो NYSE FANG plus ETF fund of fund है, S&P 500 top 50 ETF और Hang Seng tech ETF fund of fund, तो फंड ऑफ फंड, तो इसमें 27 मार्च से स्विच इन और लमसम अलाउड कर दिया गया है। और 29 मार्च से इसमें जो पुरानी आपकी सिप या एसटीपी की ट्रांजैक्शन चल रही थी उसको ये 29 मार्च से ओपन कर देंगे। हालांकि ये फ्रेश सीपी और फ्रेश जो switch sorry systematic transfer plan होते हैं उसको ये अभी अलाउ नहीं करने वाले हैं। और अगर फ्रैंकलिन की बात की जाए तो इन्होंने भी एएमसी जो फ्रैंकलिन एएमसी है, इन्होंने जो लमसम subscription और स्विच इन जो है वो 27 मार्च से अलाउड कर दिया है। इनकी जो स्कीम है वो है Franklin India Asian equity fund, Franklin India feeder Franklin US opportunity fund और Franklin India feeder Templeton European opportunity fund. तो इसमें आप Invest कर सकते हैं। और एक्सपर्ट्स का मानना है, हालांकि क्लियरली इसको नहीं बताया गया, बट बाय वर्ड्स ये लिखा जा रहा है, जिससे लगता है कि 31 मार्च तक अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको पुराने वाले जो टैक्स लॉज हैं वो लगेंगे, तो आपको इंडेक्सेशन बेनिफिट मिलेगा, चाहे वो Debt Fund हो, इंटरनेशनल फंड हो या गोल्ड फंड हो। तो ये जो AMCs हैं या एक्सपर्ट्स हैं, ये इन्वेस्टर को सजेस्ट कर रहे हैं कि भाई आप 31 मार्च तक इसमें Invest करके पुराने टैक्स रेट का फायदा लीजिए। और हो सकता है कि 31 मार्च को अगर इसमें बहुत सारे इन्वेस्टर का इंटरेस्ट आए और एक बार के लिए लगने लगे कि ये फरवरी 1 2022 की जो लिमिट थी उसके आसपास पहुंच रही है ओवरऑल इन्वेस्टमेंट, तो हो सकता है कि इस Invest इस इन स्कीम्स में वापस से जो subscription है वो रोक दी जाए। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली आप इस मौके का फायदा उठा के 31 मार्च तक Invest कर सकते हैं। और अब अगर बात की जाए कि भाई करना चाहिए या नहीं, तो मेरे हिसाब से तो पहला डिसीजन तो ये होना चाहिए कि आपको डेट जो इंस्ट्रूमेंट है वो पसंद है या नहीं है। तो अगर आपको डेट या इंटरनेशनल फंड या गोल्ड फंड पसंद है तो ये मौका अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे आपका बेटर टैक्स रेट का फायदा उठा करके Invest कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको इक्विटी ज्यादा पसंद है या कोई और इंस्ट्रूमेंट ज्यादा पसंद है और सिर्फ आप इसलिए Invest करना चाहते हैं कि टैक्स बेनिफिट होगा, तो I think ये इतना फायदेमंद नहीं होगा। लेकिन अगर आप इन स्कीम्स में वैसे भी Invest करना चाहते हैं तो 31 मार्च से पहले आप इसमें Invest करके ज्यादा फायदा ले सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.